हेलो हेलो माई यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सभी लोगों का मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो फ्रेंट्स आज के ब्लोग की स्टार्ट करते हैं परी का पार्सल खूलने से और ये देखिए परी के लिए क्य मंगाया था मैंने और यहां पर मैंने मंगाया था परी के लिए लेंगा और मैं जब घर पे थी तो लेंगा आ गया था तो दो-चार दिन वीट करना पड़ा और ये देखिए परी का लेंगा कैसा है प्लीस कमेंट करके जरूर बताना और ब्लाउस सिला हुआ आया है लेंग कर दो आगा जा जा थे यह जा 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 दिया है हेलो एप्रिवन गूड मॉर्निंग और ये है नेश्टी तो फ्रेंट्स आप लो कमेंट करके जरूर पताईए कि परी का लेंगा आप लोगों को कैसा लगा है और यहां पर देखिए यह रखिए परी का परी की जोपड़ी है घर बोलो कुछ भी है और यहां पर रख गई थी में कपड़े कुछ क्योंकि बारिस का मौसम था बारिस हो रहे थी तो मैंने सोचके चलो इसी में रख देती हूं तो अभी मैं नेकाल लूँगी और अभी बारिस कम टाइम भी है कम से कम बता रहे हैं कि 10 बारे तारीक तक मंदी टुष्टे तक तो अभी में कपड़े दोने वाली नहीं हो क्योंकि बारिस होगी तो बारिस में कपड़े भी नहीं शूप पाएंगे और यहां पर देखे इतने सारी कपड़े रखे हुए हैं और बैक बगएरा और यहां पर मैं अंदर रख गई थी क्योंकि बार्ख रखा छोड़ दो ना तो पता नहीं जलता है तो आज ना मैं इसे निकाल के और मतलब सारी कपड़े निकाल दे रही हूं और फोल्ड करके और इसे रख दूंगी बक्से में जब परी थोड़ी सी समझदार हो जाएगी ना तब मैं इसका ये घर निकाल दूंगी तब ये खिलती रहेगी और अभी सर्दियों का मौसम है त तो सर्दियों के टाइम पर तो छट पर ले जाओ तो छट पर बच्चे खिलते रहते हैं और यहां पर जगे भी नहीं होती है तो बस थोड़ी सी जगे है रूम में और उसी में मतलब बैड भी पड़ा हुआ है और इसका ये घर भी पड़ा होता है ना खड़ा होता है तो इस वज़ा से इस पेस नहीं रहता है बिल्कुल और आप लोग मेरे रूम की कंडिशन देख सकते हो कैसी हो रही है और इसमेना ये अंदर जो इस्टिक थी वही लगी वही लगी थी तो मैं अंदर कुसके वही खोल लई थी तो चलो चली यल्दी कर ले रही हूँ और यहां नहीं है फोल्ड कर ले listen कि tis thecom और यहां पर देखिए मैंने साहरी जो इस्टिक हैं उनकी डूरियां मैंने कोल ले थी और आप इसनद कर ले रही हो सकता है मुस्से कितना फोल्ड ओ सकता है न उस्ता फोल्ड कर दूँना में तो चलो चली यहां कर ले लेते हैं झालब शोड़े खूखरा हमें लोगता है तो फ्रेंस यह देखिए मेरे से फोल्ड नहीं हो रहाता बार बार हांसे खिसत चाह रहाता यह तो हर्सु आए और हर्सु ने फोल्ड करके रख दिया है और यह जो इस्टिक हैं वो भी रखतेंगे हर्सु बोल लेते ममा इसे रख तो परी खेलती है ने फाल्डू में जगे घिरी रहती है और यह भी आगयते यह भी बोल लेते रख तो और फाल्डू में पढ़ा रहता है और इदर चूए बगरा काट जाएंगे तो चलो अब मैं इसे रखी दे रही हूँ सभी ने मतलब यही बोल दिया है कि रख तो और परी के सामने रखो ना तो वो रखने नहीं देती है वो उसे लगता है कि मैं इसमें कभी कबार खेलूंगी भी तो अभी वो बाहर खेल लिए तब तक मैं इसे अच्छे से बैड में रख दूँगी और सोच रही थी किस में रखों और इसका कबर है इसके कबर में परी के और हर्शू के जूते रख दिये थे मैंने तो यह मुझे पनी मिल गई है तो मैं इसी में रख दे रही हूँ और फिर यह कपड़ी भी मुझे लगाने है क्या करना है वो मैं देखती हूँ अभी और य परी की चोटी मोडी बुक्स पड़ी रहती है वही है इसमें और अब मैं हर सुपर उठवा के तब पहले तो न मैं इसमें यह करूंगी यह जो चादर रखा हुआ है तो यह सारी कपड़े इस चादर में बांद के और नीचे भिजवाओंगी क्योंकि जब तक यहां कपड़े दिखाई देंगे तब तक मेरा दिमाग काम नहीं करेगा तो पहले मैं इन कपड़ों को बांद देते हूं बोटली बना के और फिर यह ले जाएंगे नीचे तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने कपड़ी बिजवा दियें नीचे है स्वेंड रखाए थे और यहां पर देखी बैक जो मेरा था मैं हैंड पर्स लेके गई थी उसमें कुछ सामान जैलरी बगेरा जैसे मतलब मैं डाल देखती हूं कभी कबार तो मैंने सुचा चलो पहले खाली कर ले रही हूं इसे अच्छे से साफ कर दूँगी और उसके बाद मतलब मैं दुवारा से सामान रखूँगी इसमें और यहां पर देखी पैसे भी निकल रहे हैं खुले और सारा सामान भी है तो घर पर म मैं मुझे मिली थी तो मैं इसे मैं नकार लाओ चलो साफ कर ले रही हूं फिर जो जरूरत की चीज़ें होगे वो रखूँगी परस में और बागी की चीज़ें मैं निकाल दूँगी बाहर तो चलो जल्दी अल्दी कर लेती हूं तो फ्रेंट्स यहां पर देखिए कि मैंने कपड़े नीचे भीज़ दिये थे और अब छोटा मूटा सामान है वो भी मैंने उठा के रखती है और जो सामान यूज ले से मतलब अभी यूज नहीं होगा वो मैंने रखती है बैड में क्योंकि यह ना बैड में मुझे अच्छी से आद होता है कि मैंने फलानी चीज़ बैड में रखे है और यह देखिए हमने चूड़ी और परी का घर हर्सु का बैग जो चीज़ अभी यूज में नहीं आई ही वो मैंने रखती है बैड में और परी यह विमारी सोई रही है तो फ्रेंड्स यह देखिए मैंने अपना सारा सामान सेट करके रख दिया था रूम भी मेरा अपरों को साफ लग रहा होगा और यहां पर मैं दिखा रहे हूँ हर्सु के पापा को हर्सु के कपड़े जो हर्सु की नानी ने उन्हें दिलवाए है बर्थड़ी के लिए और हर्सु का आने वाला है बर्थड़ी कब आएगा वो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी और बस दो चार दिन में आने वा रही थी और यह थे हर्शू के कप्ड़ी और यह है मेरा सूट जो मैं अपने वास्वेंट को देखा रही हूं पूछ रही थी कैसा लग रहा है और वह भी देख रहे हैं और यहां बच्चों की चल लगी है कुस्ती तो आप लोग भी देख लीजिए और कमेंट करके जरूर प और यह देखिए काना जी मेरे तयार होके बैठ गये हैं अपने आसन पर और वोग भी लगा दिया है मिस्टी का और जल भी रख दिया है तो फ्रेंड्स बुजा पार्ट मेरी हो चुकी है और रूम की भी मैंने ज़ाड़ा पॉज़ा है यहां पर देखिए अब मैं आ गई हूँ अंदर और यह परी की डॉल और यह रामलीदा मैं इस लेकि आए थी ना तो इसके जो गाउन पैनी ती तो परी ने सारी निकाल दी उसकी गाउन भी निकाल दी उसके सूज भी निकाल दी है और यह परी जब चोटी थी 10-15 दिन की तब कि इनर है जो गरम बाली होती है वही मजह मिल गई थी तो मैंने यही उसके डॉल को पहना दिये और यह देखिए अब कितनी क्यूट लग रही है और आप मैंने से रख दिया है और चलो अब कर लेते हैं खाने की तैयारी तो खाने की तैयारी करने से पहले थोड़ा सा अपना स्किन केर भी कर लो और यह देखिए अभी न मैं बैट नो बैट एन जो होती है वही योज कर रहे हूं क्योंकि मेरे पास अभी क्रीम कदम हो गई है तो मैं सोच रही थी अब जब करवा चोथ का सामान लेने जाओंगी तब ही लेकि आओंगी सारा सामान गुराइश तो मैं की साड़े दस यान की तस बज़ के बाइस मिनट हैं तो साड़े दस ही समझ लीजिए और यहां पर मैरे मेरी पूजा पाथ हो गई है और आज मैं न अपने गया जी को नए गेहने लेकि आई थी तो वही पहनाए आये है यह देखिये कितने सुन्दर लग रहे हैं न मेले से लेकि आए थी अपने काना जी के लिए यहाने वही भी मेंट और यान को आने के घर से आये यह इस्कूल जाने के लिए लेकर रहनी डे हो गया है तो अब यह जाएं मंडे से और यहां पर मेरी किचिन की कंडी सब्सक्राइब बहुत ही ज्यादा अस्त वियुक्त व्यास्त हो गूंगे और यह देख सकते हैं अमने सोच रही हूं कुछ सोच रही मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लोग में, उम्मीद करती हूँ आपको मेरा व्लोग पसंद आया हुआ, तब तक के लिए बाई, टीक है, जै माता दी, ध्यान रखे अपना